अब single beam photoelectric colorimeter के बाद हम लोग देखेंगे double beam photoelectric colorimeter. ठीक है, तो सिंगल बीम में देखो नाम से ही पता चलता है कि जो बीम निकल रही है, मतलब जो लाइट रेज निकल रही है सोर्स से, वो कैसी है, सिंगल। डबल बीम में इतना ही डिफरेंस होता है कि यहाँ जो बीम ऑफ लाइट है हम उसको क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो देखो कैसा होता है, this is the, this is nothing but this is our schematic diagram of double beam photoelectric colorimeter. इसमें भी जो है टंगस्टन लैंप यूज़ होता है as a source of light. Source of light के बाद ये जो है ये क्या है आपका कॉलिमिनेटिंग लेंस है। लेंस का काम जो सिंगल बीम फोटो इलेक्ट्रिक में है वही है। लेंस क्या करेगा, जो आपकी रेज निकल रही है, जो आपकी इंसिडेंट रेज निकल रही है आपके सोर्स से, उसको लेंस पे फॉल होने के लिए अलाउ करेगा। उसके बाद ये जो लाइट है आपके लेंस से कहाँ जाएगी, फिल्टर पे जाएगी। अब फिल्टर क्यों यूज़ होता है, फिल्टर क्यों यूज़ करते हैं हम लोग, to adjust the intensity of incident radiation या to select the particular wavelength of radiation. Particular अगर हमें कोई वेवलेंथ चाहिए है, उस वेवलेंथ को भी हम लोग वहाँ सेट कर सकते हैं और उसकी इंटेंसिटी को भी हम लोग क्या कर सकते हैं, वहाँ एडजस्ट कर सकते हैं। अब फिल्टर्स के सामने double beam photo electro color, double beam में क्या होता है, कोलोरीमीटरी में एक मिरर प्लेस किया होता है। ठीक है, यहाँ पे एक मिरर प्लेस किया होता है। अब ये मिरर क्या करेगा, आपकी जो लाइट सोर्स से निकल रही है, एक तो आपका ऐसा सेटअप रहेगा, यहाँ एक आपका सैंपल, सैंपल मतलब यहाँ एक क्यूवेट रहेगा जो कि फोटोवोल्टाइक सेल से अटैच है, जो कि फर्दर किससे अटैच है, गैल्वेनोमीटर। और यहाँ मिरर के बाद और एक सेल अटैच होता है, मतलब क्यूवेट बोल लो, जिसमें कि आप अपना सैंपल सॉल्यूशन प्लेस कर सकते हैं, जो कि फर्दर फोटोवोल्टाइक सेल से अटैच होके आपके गैल्वेनोमीटर को अटैच करेगा। तो सिंगल बीम और डबल बीम में डिफरेंस वही है कि सिंगल बीम में सिंगल बीम निकलती है, डबल बीम में क्या होता है, in the path mirror place किया होता है और मिरर क्या करता है, आपकी जो लाइट निकल रही है लाइट सोर्स से, उसको टू वेज में डिवाइड करती है। यहाँ से देखो ये स्ट्रेट जाएगी और ये यहाँ। अब इसमें क्या होता है, देखो जो double beam photoelectric colorimeters है, इसमें क्या होता है, जो एक आपका, आप एक इसमें आपका सैंपल रख सकते हैं और आप दूसरे इसमें आपका जो ब्लैंक बोलते हैं वो रख सकते हैं। तो क्या होता है, क्या किया जाता है, पहले तो ये जो आपका, अ, जो पूरा सेटअप है, आपके ये एक कोई भी एक सॉल्वेंट सेल में या कोई भी एक क्यूवेट में आपका ब्लैंक सॉल्यूशन लिया जाएगा। अब ब्लैंक सॉल्यूशन को या तो ज़ीरो या तो हंड्रेड परसेंट ट्रांसमिटेंस पे क्या किया जाता है, सेट किया जाता है। मतलब उसको इस तरीके से सेट किया जाता है कि आपकी जो गैल्वेनोमीटर है वो कोई भी रीडिंग्स ना दिखाए या पूरा हंड्रेड परसेंट ट्रांसमिटेंस रीडिंग दिखाए। इस तरीके से आप क्या करते हैं, आपके double beam photo electric colorimeter को सेट करते हैं। एक बार आपका ये double beam photo electric colorimeter set हो गया, इसके बाद आप फिर से सेम सीरीज ऑफ सॉल्यूशंस लेके जो आपका ब्लैंक रहेगा वो यहीं रहेगा, जिससे कि क्या होगा, उसका उसका वहाँ कोई रीडिंग्स नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही आप लोग आपके डिफरेंट डिफरेंट सैंपल सॉल्यूशन ये दूसरे वाले क्यूवेट में डालेंगे तो वो क्या होते जाएगा, वो वहाँ से रीडिंग देगा, जो कि गैल्वेनोमीटर क्या करेगा, रीड करेगा। और आपका जो गैल्वेनोमीटर है वो क्या करेगा, सिर्फ आपका जो सैंपल का सॉल्यूशन है उसकी रीडिंग देगा, आइदर ट्रांसमिटेंस या एब्जॉर्बेंस। जो आपका ट्रांसमिटेंस है या एब्जॉर्बेंस है उसकी वहाँ रीडिंग देगा, जिसके वजह से हमें क्या मिलेगा, यहाँ हमारा डायरेक्ट जो सैंपल सॉल्यूशन है उसकी रीडिंग्स मिलेगी। ठीक है, तो इस वे से हम लोग क्या कर सकते हैं, double beam photo electric colorimeter को यूज़ कर सकते हैं। अब देखो, double beam photo electric colorimeter की एक एडवांटेज ये है कि इस केस में क्या होता है, क्योंकि आपकी लाइट की जो रेज है या लाइट की इंटेंसिटी है वो दो पाथ में डिवाइड होने की वजह से वहाँ फ्लक्चुएशंस बहुत कम होता है, जिसके वजह से हमें जो रीडिंग्स है वो एक्यूरेट मिलती है। और क्योंकि यहाँ एक जो है आपका सैंपल का जो सॉल्यूशन है, सॉरी एक जो आपका ब्लैंक है वो यहाँ रहेगा जिसकी रीडिंग ऑलरेडी सेट की हुई है, तो उसके वजह से भी क्या होता है, जो हमें जो रीडिंग्स मिलती है वो कैसे मिलती है, एक्यूरेट मिलती है और अच्छी मिलती है। ठीक है, तो ये था हमारा किसके बारे में, double beam photo electric colorimeter के बारे में। Thank you.